नमस्कार दोस्तों, लॉकडाउन में ओनलाइन लुटेरों से बचने की जड़त है, आज कर जवे ज्यादा तर लोग घर से ही काम कर रहे हैं, इसके लिए जो है ओनलाइन फ्रोड ज्यादा हो गया है, जिससे बचने के लिए जो है इन दस बातों का ख्यार लखें नमबर वन, फेस्बुक का इस्तेमाल करते हुए या अन्ने सोशल मीडिया साइट पर अगर आपसे कोई पैसे मांग रहा है, तो आसानी से विश्वास नहीं करें, पहले थोड़ा जाचे पढ़खे उसके बाद ही कुछ करें नमबर टू, कोबिन नाइटी का मेडिकल टेस्ट या अन्ने कोई ऑनलाइन समान खरिदने से जुड़े लिंक और गूगल से मिले फोन नमबर पर भरोसा नहीं करें, गूगल पर जुटे नमबर और लिंक्स भी मवजूद होते हैं, इसलिए वेबसाइट असली है या नकली पहले वेरिफाई करें, नमबर थ्री, जीयो, वोडा फोन, एर टेल, जैसी मोबाइल कंपनी के नाम बर जो है, मुप्त में जो इंटरनेट के जहां से में नहीं आये, ऐसा मैसेज आते रहता है, रिचार्ज आउड टॉक टाइम के लिए, उस पर लिंक को नहीं खोले, कोई भी कंपनी फिरी में जो है, इंटरनेट नहीं देती है, आपके साथ धोखा हो सकता है, यदि कोई अंजान वेक्ति, आपके फोन पर आपको पेमेंट, लिंक, एसमेस के जड़िये भेजे, और उसके नीचे जो है, नीले रंकी अंडर लाइन हो, तो उस पर क्लिक नहीं करे, यह जो है, ठग बेव साइट हो सकते हैं, किसी के कहने पर या मैसेज पर जो है, मोबाइल फोन में कोई सब्ट वियर एफ डाउनलाइड नहीं करे, अगर बहुत अधिक सपोर्ट के आयो सकता हो, तभी इसे डाउनलोड करे, नमबर सिक्स, गूगल पर जो है, सर्च करे, गर कस्टमर केर नमबर का जो है, इस्तिमाल नहीं करे, इसे धोका धरी के मामले सामने आ रहे हैं, कहीं भी रुप्य प्राप्त करने के लिए, किसी भी QR, कोड, लिंक पर क्लिक नहीं करे, और नहीं, पे के बटन को दवाए, नमबर एट, बैंक की, EMI, माफ करने के सम्बद में, गूगल पर सर्च कर, नमबर पर जो है, कॉल नहीं करे, नहीं, इस सम्बद में, आई कॉल पर जो है, कोई जानकारी साधा करे, नमबर नाइन, वेव साइट, पर जाकर ही, कस्टमर केर का नमबर या, इमेल आधी का प्रियोग करे, नमबर टेन, परधान मंत्री, रहत कोस मे पैसे केवल अधिकारिक वेव साइट पर जाकर जमा करे, इस सम्बद में, आई कॉल पर कोई जानकारी साधा नहीं करे, इससे जो है, धोकाधरी के मामले सामने आए है, इससे मिलते जुलते जो है, UPI ID का उप्योग करके धोकाधरी किया जा सकता है, ये जो है, मैसेज और ल लोग भी शुरक्षित रहे, सेयर करे, हाँ सब्सक्राइब करना नहीं भूले, और वेल आइकन जो बटन है, उसको भी दवाएं, ताकि मेरे जो है, वीडियो आप तक पहुन सके,